नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
युवाओं के लिए मेरा भारत वेबसाइट होगी लॉन्च। पीएम मोदी ने मन की बात में कहा, सभी को मिलेगा रोजगार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात के 106वें कार्यक्रम में त्योहारों के तहत स्थानीय उत्पादों की खरीदारी को लेकर लोगों से आग्रह किया। उन्होंने आगे कहा, हर बार की तरह इस बार भी हमारे त्योहारों में हमारी प्राथमिकता वोकल फॉर लोकल होनी चाहिए। प्रधानमंत्री ने कार्यक्रम में ये भी बताया कि मेरा युवा भारत वेबसाइट की लॉन्च होने जा रही है और सभी युवा my Bharat dot G O V dot in के तहत अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि माई भारत प्रोग्राम के तहत युवा देश को समृद्ध बनाने में अपनी अहम भूमिका निभाने वाले हैं और इस वेबसाइट के जरिए लोगों को रोजगार भी मिलेगा। पीएम ने कहा कि विकसित भारत के निर्माण में भारत की युवा शक्ति को समाहित करने का यह एक अनूठा प्रयास है। 30 अक्टूबर को मनरेगा कर्मी करेंगे मंत्री आलमगीर के आवास का घेराव। सेवा नियमितीकरण सहित 10 सूत्री मांगों को लेकर राज्य भर के करीब छप्पन सौ मनरेगा कर्मी लगातार आंदोलन कर रहे हैं। अपने आंदोलन के अगले चरण में सोमवार को राज्य भर के मनरेगा कर्मी ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करेंगे। बता दें, Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के बैनर तले होने वाले इस प्रदर्शन की तैयारी पूरी कर ली गई है। संघ से मिली जानकारी के अनुसार राज्य भर के मनरेगा कर्मी इसमें शामिल होंगे। Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के अध्यक्ष जॉन पीटर बागे ने कहा है कि राज्य सरकार मनरेगा कर्मियों की लगातार उपेक्षा कर रही है। जो वादे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किया था उसे पूरा नहीं किया जा रहा है, इसलिए राज्य भर के मनरेगा कर्मियों को आंदोलन करने और विभागीय मंत्री का आवास घेरने के लिए मजबूर होना पड़ा है। Ranchi के बेड़ो में महिला मजदूर की हत्या। Ranchi जिले में एक महिला की निर्ममता से हत्या कर दी गई है। वो पेशे से मजदूर थी। हत्या बेड़ो थाना क्षेत्र में की गई। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। जमीन विवाद में हत्या की आशंका जताई जा रही है। बता दें कि Ranchi के बेड़ो थाना क्षेत्र में एक महिला मजदूर की पत्थर से कूचकर हत्या कर दी गई। बेड़ो बाजार टांड के पास की गली में इस वारदात को अंजाम दिया गया। महिला मजदूर का नाम पूनम उरांव है। उसकी उम्र 30 साल थी। पूनम मूल रूप से बेड़ो के विनय बागीचा की रहने वाली थी। फिलहाल विद्युत सब स्टेशन के नीचे किराए के मकान में रहती थी। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची, शव को कब्जे में लेकर थाना ले गई है। पारसनाथ पर्वत पर बाइक की सवारी के खिलाफ चला अभियान। पारसनाथ पर्वत पर बाइक की सवारी के विरुद्ध मधुबन पुलिस ने कड़ा रुख अपनाया है। शनिवार की देर शाम पहाड़ के रास्ते में छापेमारी कर पुलिस ने तीन दर्जन बाइक जब्त कर ली है।
इससे बाइक चालकों के बीच हड़कंप मच गया है। बताया जाता है कि पारसनाथ पर सैकड़ों बाइक चालक तीर्थ यात्रियों को बाइक से डाक बंगला तक पहुंचाते हैं। कम पैसे व कम समय में यात्रा पूरी करने की लालच के कारण तीर्थयात्री बाइक की सवारी करते हैं। वहीं उबड़ खाबड़ रास्ते पर बाइक चालक जान जोखिम में डालकर यात्रियों को पर्वत तक ले जाते हैं। पारसनाथ पर बढ़ती बाइक की सवारी को देखते हुए शनिवार को मधुबन पुलिस ने कार्रवाई की है। आज पुरी के लिए रवाना होंगे रघुवर दास। उड़ीसा के राज्यपाल की शपथ लेने के लिए Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास रविवार को पुरुषोत्तम एक्सप्रेस से रवाना होंगे। श्री दास सोमवार को पुरी स्टेशन पर उतरेंगे। वहां सबसे पहले वे श्री मंदिर जाकर भगवान जगन्नाथ का दर्शन करेंगे। इसके बाद वे भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर में दर्शन करेंगे। मंगलवार को वे उड़ीसा के छब्बीसवें राज्यपाल के रूप में शपथ लेंगे। रघुवर दास ने बताया है कि दिल्ली जाकर उन्होंने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिलकर भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष व प्राथमिक सक्रिय सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। रघुवर दास तैंतालीस साल तक भाजपा के सक्रिय सदस्य रहे हैं। वहीं उड़ीसा का राज्यपाल मनोनीत किए जाने के बाद रघुवर दास ने शनिवार को सिद्धगोड़ा स्थित सूर्य मंदिर समिति के मुख्य संरक्षक के पद से भी इस्तीफा दे दिया है। हर साल तीन हजार नए टीबी मरीजों की पहचान करेगा स्वास्थ्य विभाग। धनबाद जिला यक्ष्मा विभाग अब हर साल तीन हजार नए टीबी के मरीजों की पहचान करेगा। शुक्रवार को Ranchi से पहुंची यक्ष्मा विभाग की राज्य स्तरीय टीम ने नए टीबी मरीजों की पहचान के लिए जिला के पदाधिकारियों को टारगेट दिया है। अब तक जिले में हर साल पच्चीस सौ टीबी के मरीजों की पहचान का लक्ष्य निर्धारित था। टीबी के बढ़ते मामले और इस पर पूर्ण रूप से नियंत्रण लगाने को लेकर राज्य स्तरीय टीम ने जिला यक्ष्मा विभाग के अधिकारियों को नया टारगेट दिया है। बता दें, राज्य स्तरीय टीम में APO HTC state TB cell के Sumit Kumar, WUHP Rajiv Singh, doctor Pritam Ghosh भी शामिल थे। पलामू में आठ वर्षीय गूंगी लड़की के साथ दुष्कर्म। पलामू के नवा बाजार थाना क्षेत्र में एक आठ वर्षीय दिव्यांग नाबालिग के साथ दुष्कर्म किए जाने का मामला उजागर हुआ है। इस मामले में नवा बाजार की थाना पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपित को गिरफ्तार कर लिया है। बिजली के लिए डीवीसी पर निर्भर नहीं रहेगा Jharkhand. बिजली को लेकर दामोदर घाटी निगम पर Jharkhand की निर्भरता खत्म हो जाएगी। Jharkhand ऊर्जा संचरण निगम ने शनिवार को एक बड़ी उपलब्धि हासिल करते हुए 132 केवी डीसी चंदन कियारी गोविंदपुर ट्रांसमिशन लाइन को मानक वोल्टेज पर चार्ज कर लिया है। डीवीसी कमांड एरिया के प्रमुख जिलों में इससे बिजली की आपूर्ति बेहतर होगी। साथ ही डीवीसी के बकाये को लेकर बार बार उठने वाले विवाद से भी बचा जा सकेगा।
डीवीसी के बकाये को लेकर पूर्व में केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच खींचातानी भी हो चुकी है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने राज्य सरकार के आरबीआई खाते से बकाया रकम सीधे काट ली थी। बाद में किस्तों में इसका राज्य सरकार ने भुगतान किया। इस बीच राज्य में बिजली की आधारभूत संरचना को मजबूत करने पर फोकस किया गया। सरांडा के जंगलों में नक्सल ऑपरेशन तेज। पश्चिमी सिंहभूम के कोल्हान व सरांडा के सीमावर्ती रिजर्व वन क्षेत्र में पुलिस व सीआरपीएफ के उच्च पदाधिकारियों ने शनिवार को अचानक गतिविधियां बढ़ा दी है। नक्सलियों के जुटने की सूचना पर इलाके में ऑपरेशन को तेज कर दिया गया। शनिवार दोपहर बारह पच्चीस में Jharkhand पुलिस के हेलीकॉप्टर से सीआरपीएफ और पुलिस के उच्च अधिकारी Ranchi के सरांडा के रोआम के समीप अस्थायी हेलीपैड पर उतरे। इसमें आईजी स्तर के अधिकारी के अलावा डीआईजी इंद्रजीत महता शामिल थे। सभी रोआम कैंप गए। आधे घंटे बाद helicopter Kolhan DIG Ajay Linda, SP Ashutosh Shekhar के अलावा सीआरपीएफ के उच्च अधिकारियों को लेकर उतरा। सभी अधिकारी रोआम कैंप पहुंचे एवं अंदर जरूरी बैठक की। झामुमो ने जेपी नड्डा और ईडी को दी चुनौती। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के Ranchi आगमन, सभा और उनके भाषणों पर उन्हें जमकर घेरा है। साथ ही साथ ईडी को लपेटे में लिया। पार्टी महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने सभा के खाली कुर्सियों का वीडियो दिखाते हुए कहा है कि नड्डा जी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी का दावा करने वाले संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। बाबूलाल को समझ में आता है, मगर नड्डा के समय लाल और नीला कुर्सी के बीच भाषण और सभा करने से बेहतर है हॉट बाजार में करा लेते। कम से कम बाबूलाल जिनकी संकल्प सभा विफल रही, अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष की लाज रखना चाहिए था। जहां सभा हुई वह हटिया विधानसभा का क्षेत्र था। ठीक कुछ ही दूरी पर Ranchi विधानसभा था। दो किलोमीटर के बाद कांके और खिजरी विधानसभा था। इसके बाद बावजूद वोटर तो दूर, छह विधानसभा मिलाकर जितने बूथ हैं उतने पार्टी कार्यकर्ता भी नहीं पहुंचे। जनता कर रही त्राहिमाम, कुंभकर्णी नींद में सोई है सरकार। अमर बाउरी। धनबाद गोलीकांड को लेकर नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने Hemant सरकार को घेरा है। कहा, Jharkhand में Hemant सोरेन की सरकार में कोई भी सुरक्षित नहीं है। राज्य में आए दिन हत्या, लूट, बलात्कार जैसी घटनाएं हो रही है और सरकार कुंभकर्णी नींद में सोई है। धनबाद में शनिवार को हुआ गोलीकांड इसका सबूत है कि सरकार के संरक्षण में अपराधी फल फूल रहे हैं, किसी भी घटना को आसानी से अंजाम दे रहे हैं। नेता प्रतिपक्ष ने शनिवार को धनबाद में हुए गोलीकांड की घटना का जिक्र करते हुए बताया है कि बैंक मोड़ क्षेत्र में मटकुरिया रोड स्थित कार सेंटर के मालिक धोबाटांड निवासी दीपक अग्रवाल को अपराधियों ने उसके दुकान में ही गोली मार दी, जिससे वे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं।
सूर्य मंदिर के संरक्षक पद से इस्तीफा देते हुए रघुवर दास हुए भावुक। जमशेदपुर के सूर्य मंदिर में आयोजित विजय मिलन समारोह में बीजेपी के पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं नवनियुक्त उड़ीसा के महामहिम राज्यपाल रघुवर दास ने सूर्य मंदिर कमेटी के संरक्षक पद से इस्तीफा दे दिया है। जहां मिलन समारोह में रघुवर दास अपने कार्यकर्ताओं के साथ समय बिताकर काफ़ी भावुक नजर आ रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि जमशेदपुर मेरी जन्मभूमि है और आखिरी सांस भी मैं जमशेदपुर में ही लूँगा। बता दें, जमशेदपुर सूर्य मंदिर समिति सिदगोड़ा के तत्वाधान में शनिवार को मंदिर परिसर के शंख मैदान में विजय मिलन समारोह का आयोजन किया गया। समिति अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह की अध्यक्षता में आयोजित मिलन समारोह में उड़ीसा के राज्यपाल रघुवर दास भी शामिल हुए। इस दौरान संरक्षक चंद्रगुप्त सिंह समेत समिति के तमाम पदाधिकारी एवं सदस्यगण मौजूद रहे। बैठक में लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा पर स्वच्छता एवं पवित्रता के साथ छठ महोत्सव मनाने का निर्णय लिया गया। धन्यवाद।